Hello everyone, very good morning to all of you. उम्मीद करता हूँ आप सभी फिट एंड फाइन होंगे और तैयारी कर रहे होगे आने वाले एग्जाम की। आज का दिन है इतवार, तो मैं ऐसी आपसे उम्मीद करता हूँ कि हमेशा मैं आपको बोलता हूँ कि जो इतवार का दिन है, जो संडे का दिन है, उसको आप रिवीजन के लिए रखा करिए। जो भी आपने पूरे सप्ताह में पढ़ाई करी है उसको रिवाइज करने की कोशिश करिया करिए संडे को। तो फिलहाल आज का दिन शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर से। इस वीडियो में हम लोग 11 सितंबर 2022 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप दोनों को वहां से अवेल कर सकते हो। वीडियो को शुरू करने से पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछा था कि जो कॉटन है, मतलब हिंदी में इसको कपास बोलते हैं, तो कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है? तो कपास की खेती के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त मिट्टी जो होती है ये होती है रेगुर मिट्टी। हिंदी में इसको रेगुर बोला जाता है, वैसे अंग्रेजी में इसको ब्लैक सॉइल के नाम से जाना जाता है। इसको आप काली मिट्टी के नाम से भी जानते हो। अगर भारत में बात करी जाए कि ये कौन से राज्य हैं जहां पर सबसे ज़्यादा रेगुर या काली मिट्टी होती है, तो ध्यान रखना ये तीन जगह हैं, एक तो महाराष्ट्र, दूसरा गुजरात और तीसरा पश्चिम बंगाल। ये भारत में तीन ऐसे राज्य हैं जहां पर सबसे ज़्यादा रेगुर मिट्टी होती है और सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन यहाँ पर किया जाता है। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए कि पूरे दुनिया में ये कौन सा देश है जो कि कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा करता है, तो आपका आंसर होगा अमेरिका, यूएस। अब चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन है आज का कि अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के अंदर कितने नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए हैं? तो छत्तीसगढ़ के अंदर अभी हाल ही में टोटल दो नए डिस्ट्रिक्ट और बनाए गए हैं। आपको शायद याद हो, मैंने आपको 6 सितंबर के करंट अफेयर में बताया था कि उस टाइम पर छत्तीसगढ़ में तीन नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए थे। तो उस टाइम पर 28 डिस्ट्रिक्ट थे, तो तीन नए बनाए गए थे, तो टोटल कितने हो गए थे? 31 हो गए थे। उस टाइम पर जो तीन नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए थे उनमें से पहले का नाम था मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी डिस्ट्रिक्ट, दूसरा जिसका नाम था सारनगढ़ बिलाईगढ़ डिस्ट्रिक्ट, और जो तीसरा जो था इसका नाम था खैरागढ़ डिस्ट्रिक्ट। तो ये तीन नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए थे, तब इकतीस हो गए थे। और अभी हाल ही में दो नए और डिस्ट्रिक्ट निकाले गए हैं, जिनमें से एक का नाम है सक्ती डिस्ट्रिक्ट और दूसरे का नाम है भरतपुर डिस्ट्रिक्ट। अब ये जो मनेन्द्रगढ़ भरतपुर डिस्ट्रिक्ट है ये निकाला गया है कोरिया डिस्ट्रिक्ट से। किससे? यहाँ पर पहले कोरिया डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था, उसका ही आधा हिस्सा काट के ये मनेन्द्रगढ़ भरतपुर डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है। और जो ये सक्ती डिस्ट्रिक्ट है ये एक डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था जिसका नाम है जंगगीर डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जंगगीर डिस्ट्रिक्ट। तो इसको काटकर सक्ती डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है। तो टोटल अब 33 यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं छत्तीसगढ़ के अंदर। छत्तीसगढ़ में इस टाइम पे भूपेश बघेल की सरकार है और यहाँ पे गवर्नर है अनसुईया उइके। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में 100 डेज अर्बन एम्प्लॉयमेंट गारंटी योजना अभी हाल ही में शुरू करी गई है? तो ये राजस्थान के अंदर अशोक गहलोत की सरकार है। इनके द्वारा एक ऐसी योजना की शुरुआत अभी हाल ही में करी गई है जिसके तहत राजस्थान सरकार ये प्रॉमिस करती है कि हर एक अनस्किल्ड लेबर को पूरे साल भर के अंदर 100 दिन का कम से कम रोजगार मिलेगा ही मिलेगा सरकार की तरफ से। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी एज है कम से कम 18 वर्ष की आयु होनी चाहिए और मैक्सिमम 60 साल की आयु होनी चाहिए। इस स्कीम को परसों के दिन 9 सितंबर को राजस्थान सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके तहत राजस्थान सरकार ने यह भी बात कही है कि जब आप ये 100 दिन पूरे करेंगे तो अगले 15 दिन के अंदर आपको सारी पेमेंट कर दी जाएगी सरकार के द्वारा। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर बात करी जाए तो जितने भी अनस्किल्ड लेबर हैं उनको वेरियस क्षेत्रों में कार्य यहाँ पर मिलेगा, जैसे कि सैनिटाइजेशन के क्षेत्र में, क्लीनलीनेस के क्षेत्र में। इसके अलावा अगर बात करी जाए तो हेरिटेज कंजर्वेशन के क्षेत्र में, एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट करने के लिए और जो एनक्रोचमेंट है उनको रिमूव करने के लिए, इलीगल साइन बोर्ड जितने भी हैं उन सभी को हटाने के लिए, होल्डिंग्स जितने भी हैं, बैनर इलीगल हैं उन सभी को हटाने के लिए। तो अल्टीमेटली पूरे राजस्थान के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए 100 दिन का रोजगार जितने भी अनस्किल्ड लेबर हैं उन सभी को दिया जाएगा। इस पूरी योजना के लिए राजस्थान सरकार ने 800 करोड़ की धनराशि आवंटित करी है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में फॉर्च्यून के द्वारा इंडिया रिच लिस्ट 2022 जारी करी गई, जिसमें टॉप किया है किसने? तो भारत के सबसे अमीर व्यक्ति इस लिस्ट में कंसीडर किए गए हैं गौतम अडानी। गौतम अडानी को इस लिस्ट में नंबर वन रैंक मिली है। दूसरे नंबर पे मुकेश अंबानी रहे भारत के सबसे अमीर व्यक्ति, और तीसरे नंबर पे शापूर मिस्त्री, या फिर आप बोल सकते हो जो मिस्त्री फैमिली का जो एम्पायर है वो थर्ड नंबर पे यहाँ पर रहे। गौतम अडानी और मुकेश अंबानी के बीच में जो वर्थ आप देख सकते हो, जो डिफरेंस है वो अब काफ़ी ज़्यादा हो गया है। मुकेश अंबानी की वर्थ जहाँ पर चौरानवे दशमलव पाँच परसेंट है, या फिर आप बोल सकते हो चौरानवे दशमलव पाँच बिलियन डॉलर है। उसी तरीके से गौतम अडानी की अगर बात करी जाए तो करीब करीब 130 बिलियन डॉलर है, जो कि अपने आप में काफ़ी डिफरेंस है दोनों के बीच में।
आपको याद होगा अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको 1 सितंबर के दिन ये भी बताया था कि ब्लूमबर्ग के द्वारा बिलेनियर इंडेक्स जारी किया गया है, जिसमें भारत के सबसे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी को ही कंसीडर किया गया था। इस बार के ब्लूमबर्ग बिलेनियर इंडेक्स में अगर ओवरऑल रैंकिंग की बात करें तो उसमें मुकेश अंबानी को पूरे वर्ल्ड में 11वीं रैंक हासिल हुई थी। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के द्वारा अभी हाल ही में भारत का पहला फ्रीट प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है जिसका नाम क्या है? तो नीति आयोग ने भारत का पहला फ्रीट प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है ई अमृत। ई अमृत नाम का एक पोर्टल अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब इसका मेन उद्देश्य ये है कि आपको घर बैठे सारी जितनी भी जानकारी है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से रिलेटेड वो सब इस पोर्टल के तहत मिलेगी। जैसे कि ये पोर्टल आज की डेट में बता रहा है कि पूरे भारत में इस टाइम पे सात लाख उनसठ हजार एक सौ बयासी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हैं जो कि रजिस्टर हो चुके हैं। इसके अलावा ये पोर्टल आपको ये भी बताता है कि 25 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पॉलिसीज़ हैं जो कि भारत सरकार लॉन्च कर चुकी है। 380 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर हैं भारत के अंदर, 380 यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तीसरी चीज़, ये पोर्टल ये भी बताता है कि इस टाइम पर भारत के अंदर 1800 इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस हैं और 133% की ग्रोथ देखने को मिली है 2015 से लेकर अभी तक 2022 तक के भारत के इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल मार्केट में 133% की ग्रोथ। तो ये सारी चीज़ें इस पोर्टल के तहत लॉन्च करी गई हैं, जिस पोर्टल का नाम है ई अमृत पोर्टल। पूरे भारत में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का मार्केट कैसा चल रहा है आपको ये पोर्टल बहुत ही आसानी से यहाँ पर समझा देगा। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में which sports person of India has become Diamond League champion, ये कौन से भारतीय खिलाड़ी हैं जो कि डायमंड लीग चैंपियन बने हैं? तो ये है नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा ने इस बार डायमंड लीग चैंपियनशिप अपने नाम कर ली है और इन्होंने जो भाला फेंका है ये 88.44 मीटर तक फेंका है। नीरज चोपड़ा पिछले 10 महीनों के अंदर दो बार अपना खुद का ही रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। डायमंड लीग चैंपियनशिप जीतने वाले ये पहले भारतीय खिलाड़ी हैं, ये भी ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है residence safety and security act. तो ये पोर्टल लॉन्च किया गया है मेघालय सरकार के द्वारा। अब समझिए इस पोर्टल का मेन उद्देश्य क्या है। इसका मेन उद्देश्य यह है कि मेघालय सरकार जितनी भी सरकारी सर्विसेज दे रही है, जैसे कि किसी का राशन कार्ड बनना है, किसी का आधार कार्ड बनना है, ड्राइविंग लाइसेंस बनना है, वोटर आईडी कार्ड बनना है, इस तरीके की जितनी भी गवर्नमेंट सर्विसेज हैं वो सारी आपको घर बैठे इस पोर्टल के तहत मिलेंगी। इस पोर्टल में आपको रजिस्टर करना है, जो भी डॉक्यूमेंट आपको भरवाना है उस पर आप लॉगिन करिए, एंट्री फिल करिए और उसके बाद एक सरकारी कर्मचारी आपके घर आएगा, बायोमेट्रिक सेंसर के तहत वो सारी आपकी जितनी भी डिटेल्स है वो सब लेगा और उसके बाद अगले 10 से 14 दिन के अंदर ये दस्तावेज आपके घर में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो ये मेन उद्देश्य है। मेघालय के अंदर 6000 गांवों को इस बार फायदा मिलेगा इस योजना का। मेघालय में कॉनरेड संगमा की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे अभी हाल ही में कौन से दिन मनाया गया? हिंदी में इसको विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस मनाया गया 10 सितंबर को। इस बार की इसकी 2022 की थीम रही क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन। वैसे आपको ये एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, ये जो इसकी थीम है वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे की, इसको 2021 में डिक्लेयर किया गया था अगले 3 साल के लिए। तो 2022 में इस बार भी यही रही और अगले साल 2023 में भी ये बदलेगी नहीं, यही थीम इसकी रहेगी। ये दिवस इसलिए मनाया जाता है कि लोगों को अवेयरनेस कैंपेन के थ्रू ये बताया जा सके कि जीवन में हारने का मतलब ये नहीं है कि आप सुसाइड कर लें या आत्महत्या कर लें। बहुत लोग हारते हैं, लेकिन असली जज्बा वही होता है जो लोग गिर के फिर से संभल जाते हैं। तो सुसाइड जो है वो कोई भी किसी भी तरीके से जीवन का सॉल्यूशन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इनके द्वारा एक कैंपेन अभी हाल ही में लागू किया गया है एक वैक्सीन को लॉन्च करने के लिए। ये जो वैक्सीन है ये 2030 तक अफ्रीका में इस बीमारी से छुटकारा दिलाएगा। किस बीमारी के लिए वैक्सीन लॉन्च किया गया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने, जिसको हम लोग बोलते हैं बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस, ये बीमारी बेसिकली जो ब्रेन का मेम्ब्रेन हिस्सा है उसको अफेक्टेड करती है और इसके अलावा ये यहाँ से होती हुई आपकी स्पाइनल कॉर्ड को भी अफेक्टेड करती है। मतलब हिंदी में या आम भाषा में अगर मैं बोलूँ तो जो बैक्टीरियल मेनिनजाइटिस बीमारी है ये सबसे पहले ब्रेन के सेल्स को धीमे धीमे डैमेज करना शुरू करती है और उसके बाद जो रीढ़ की हड्डी होती है वहाँ तक भी इसके बैक्टीरियाज पहुँच जाते हैं। इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अभी हाल ही में एक वैक्सीन कैंपेन लॉन्च किया गया है। इसका मेन उद्देश्य ये है कि अफ्रीका रीजन के अंदर 2030 तक इस बीमारी को पूरे तरीके से ख़त्म कर देना है। वैसे एक फैक्ट बताऊं, कोविड नाइन्टीन के चलते पूरे अफ्रीकन रीजन में 50 मिलियन बच्चों को, 50 मिलियन बच्चों को ये वैक्सीन लगना था, जो कि डिले हो गया है अपने आप में। डब्ल्यू एच ओ ने अब तुरंत प्रभाव से इसको लागू करने के लिए अफ्रीका रीजन में 1.5 मिलियन डॉलर की धनराशि आवंटित करी है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 1948 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा और इसके प्रेसिडेंट हैं टेड्रोस एडनैन। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने अभी हाल ही में फैसला लिया है कि अगले पाँच सालों के अंदर कितने कार्गो टर्मिनल डेवलप किए जाएंगे। तो सरकार ने फैसला लिया है कि पूरे भारत के अंदर 300 कार्गो टर्मिनल की स्थापना करी जाएगी अगले पाँच साल के अंदर। जिस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि भारत में जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट है वो लगातार बढ़ रहा है, इवन एक्सपोर्ट अब ज़्यादा हो रहा है, तो इस केस के लिए जो कार्गो टर्मिनल है इनका यूज़ किया जाता है इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए। अब जितने कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे उतने ही लोगों को यहाँ पर रोजगार भी मिलेगा। तो सरकार ने फैसला लिया है अगले पाँच साल के अंदर 300 नए कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे पूरे भारत के अंदर। अब समझिए, इनकी स्थापना के लिए पूरे भारत भर से 150 कंपनियों ने प्रपोजल डाला था सरकार को, लेकिन 150 कंपनियों में से तिरानवे ऐसी कंपनी है जिनका फाइनल एप्लीकेशन रिसीव हुआ सरकार को, और तिरानवे में से अगर बात करी जाए तो पैंसठ ऐसी कंपनी है जिनको इसका कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। एक बार कार्गो टर्मिनल ये बन गए अगर 300, तो उसके बाद पूरे भारत में इनकी मदद से तीस हजार लोगों को डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। और अगर बा-, बात करी जाए इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट की, तो नब्बे हजार लोगों को नौकरी मिलेगी इनडायरेक्ट तरीके से। अगर इस पूरे प्रोजेक्ट की बात करें तो सरकार के द्वारा तीस हजार करोड़ की धनराशि आवंटित करी गई है इस प्रोजेक्ट के लिए। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा राज्य है जहां पर अभी हाल ही में इंडियन आर्मी और एयरफोर्स दोनों के द्वारा मिलकर गगन स्ट्राइक नाम की एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई? तो गगन स्ट्राइक को कंडक्ट किया गया है पंजाब हरियाणा बॉर्डर पे, और पंजाब हरियाणा बॉर्डर में मल्टीपल प्लेसेस में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया और स्पेशली अंबाला में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है। इसमें इंडियन एयरफोर्स और आर्मी की तरफ से अपाचे सिक्सटी फोर ई हेलीकॉप्टर्स का यूज़ किया गया है। इस एक्सरसाइज की अगर बात करें तो ये अटैकिंग टाइप एक्सरसाइज थी। इसके तहत इंडियन आर्मी और एयरफोर्स ने इस बात की एक्सरसाइज करी कि अगर अनवांटेड कोई भी एनिमी इंडिया के अंदर आ जाता है तो उसको किस तरीके से हम लोग अटैक करेंगे। इंडियन आर्मी के चीफ हैं इस टाइम पे मनोज पांडे, और एयरफोर्स के जो चीफ हैं ये हैं वी आर चौधरी, मतलब पूरा नाम है इनका विवेक राम चौधरी। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में United Nations Human Right Council के नए चीफ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है?
तो यूएनएचआरसी के नए चीफ के रूप में अभी हाल ही में अपॉइंट किए गए हैं वॉल्कर टर्क। क्या नाम है इनका? वॉल्कर टर्क। और इनको यूनाइटेड नेशंस के प्रेसिडेंट एंटोनियो गुतरेस के द्वारा अपॉइंट किया गया है। United Nations Human Right Council की अगर बात करें तो इसकी स्थापना साल 2006 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा और इस टाइम पर इसके प्रेसिडेंट हैं फेडरिको विलेजेस। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फेडरिको विलेजेस। अब मेरा आज का क्वेश्चन आपसे कंप्यूटर से है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। आप में से कितने लोग बता सकते हो एमएस ऑफिस डॉक्यूमेंट में हाइपर लिंक को इंसर्ट कराने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। और जिन लोगों को नहीं पता है कि हाइपर लिंक होता क्या है, तो कल मैं आपको जब वीडियो स्टार्ट करूंगा तब बताऊंगा इसके बारे में डिटेल में। फिलहाल आप सभी को बता दूं, आप किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की, डिफेंस की, या फिर किसी भी राज्य के एग्जाम की, जैसे कि लेखपाल हो गया, पीसीएस का एग्जाम हो गया, तो आप मेरा जीएस जीके का फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर सकते हो। ये बैच बिल्कुल नया बैच है, अभी हाल ही में 1 सितंबर को इसकी शुरुआत हुई है और इस टाइम पर अनअकैडमी पर 20% का फ्लैट ऑफर चल रहा है। तो इस बैच का लिंक जो है ये मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस डायरेक्ट लिंक के थ्रू आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। Discount code Varun triple seven है। अगर आप वरुण ट्रिपल सेवन लगाते हैं तो फ्लैट 20% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अनअकैडमी पर। इसमें मैं history, polity, geography, science, economics सब कुछ कवर कर रहा हूँ। तो इस बैच के बाद आपको कोई भी बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर बात करें तो इस टाइम पर स्टैटिक जीके का भी बैच चल रहा है, आपको उसका भी फायदा मिल जाएगा। तो आज की बात यहीं तक रखते हैं। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।